जी हां, उत्तर भारत में अचानक पारा गिर गया है। पहाड़ी इलाकों में अचानक हुई बर्फबारी के चलते मैदानी इलाकों में ठिठुरन बढ़ गई है। तो तस्वीरें आप देख रहे हैं Shimla की और Manali की तस्वीरें आप देख रहे हैं। Shimla में कल पहली बर्फबारी हुई थी और जिसके बाद से लगातार वहां पर बर्फबारी जारी है। दूसरी तस्वीर आप Manali की देख सकते हैं। Manali में थोड़ी दूर आगे गुलाबा एक इलाका है जो कि टूरिस्ट पॉइंट है, वहां पर टूरिस्ट स्पॉट है, टूरिस्ट को ले जाया जाता है। वहां पर खास करके बर्फ काफी होती है, लेकिन आपको बता दें इस दौरान जैसे ही टूरिस्ट वहां पर गए थे उसी दौरान काफी ज्यादा बर्फबारी हो गई, जिसकी वजह से 500 से ज्यादा टूरिस्ट्स वहां पर फंस गए थे, जिसमें कि ज्यादातर महिलाएं और बच्चे शामिल हैं। तो हालांकि बर्फबारी भी हो रही है, कई लोग इसका मजा भी उठा रहे हैं, लुत्फ ले रहे हैं, लेकिन काफी लोगों के लिए मुसीबत का सबब भी बन गई है। तीन तस्वीरें अब आपको हम दिखा रहे हैं, Shimla, Manali और सहारनपुर की। सहारनपुर में ओले गिरे हैं। Shimla और Manali की अगर हम बात करें तो तस्वीरों में जैसा कि आप देख सकते हैं वहां पर बर्फबारी हो रही है लगातार। Shimla में कल पहली बर्फबारी हुई, जिसके बाद जो रिज ग्राउंड है Shimla का, वहां पर सबसे ज्यादा पर्यटक जाते हैं उस इलाके को देखने के लिए। खुला एक मैदानी इलाका सा है वहां पर पहाड़ों के बीच में, और वहां पर सबसे ज्यादा टूरिस्ट जाते हैं बर्फबारी का मजा उठाने के लिए। लेकिन कल के बाद से लगातार वहां पर बर्फबारी ही हो रही है। दूसरी तस्वीर आप Manali की देख सकते हैं। इन दिनों स्नोफॉल देखने के लिए भी काफी लोग Manali का रुख करते हैं। तो हिमाचल में जिस तरह से बर्फबारी लगातार हो रही है, कई जगहों पर लोगों को दिक्कतें भी आ रही है।